Hi friends, welcome to my live class. तब आप लोग कैसे हैं जरूर बताएं, फटाफट ज्वाइन होइए भाई। चलिए चलिए चलिए, ठीक है। जय हिंद जय हिंद। गौतम जी नमस्कार नमस्कार, नमस्ते नमस्ते। गुड इवनिंग अनन्या जी, आज पहला दिन आप लोग ज्वाइन कर रही हैं। चलिए okay okay. Hema good evening good evening. Bal Mukund ji नमस्कार। चलिए भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग टाइम पर जो है ज्वाइन हो पा रहे हैं। चलिए हम लोग क्लास जो है स्टार्ट करते हैं, क्लास जो है लेते हैं। तो advance math में advance math में Nitish Kumar ji good evening. Advance math में हम लोग कितने थ्योरम मतलब कि क्लियर कर चुके हैं, कितने थ्योरम हो चुका था, थोड़ा सा आप लोग हिंट कीजिए। समरूप, ओके ओके ओके। तो चलिए हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं भाई, जल्दी जल्दी आप लोग ज्वाइन होइए, ठीक है। ज्वाइन होने में लेट मत कीजिए आप लोग। तो क्लास स्टार्ट किया जाए, ओके ओके। चलिए, तो हमने advance math कल जो है लगभग ग्यारह थ्योरम जो है लगभग हम लोग कंप्लीट कर रहे थे। Good evening Nidhi, good evening. चलिए फटाफट भाई ज्वाइन होइए आप लोग। तो देखिए हम लोग जो है ग्यारह थ्योरम लगभग हो चुका था, क्लियर है? ग्यारह थ्योरम हुआ था आप लोगों का, इलेवेंथ। चलिए ये जो है बारहवां पॉइंट आज आप लोगों को जो बता रहा हूं ध्यान से देखिएगा। जैसे कोई पूछ देता है कि कौन किसी त्रिभुज के समरूप होने की शर्त क्या है, ठीक है। अगर जैसे कोई पूछता है कि किसी त्रिभुज के समरूप होने की शर्त क्या है, दो त्रिभुजों के समरूप होने की शर्त, यानी कि वो कौन से कंडीशन है जिसमें हम कह सकते हैं कि दो त्रिभुज सिमिलर है। सिमिलर का मतलब समरूप। तो कल आप लोगों ने देखा कि त्रिभुज अगर समरूप है तो क्या क्या होता है, संगत कोण बराबर होते हैं और संगत भुजाएं जो है अनुपातिक होती है। आज मैं बताने जाने वाला हूं कि अगर दो त्रिभुज आपको दिखाया जाए तो आप कैसे सिद्ध कर पाएंगे, कैसे प्रूफ करेंगे कि ये दोनों त्रिभुज समरूप है। तो इसके दो कंडीशन आप लोग कल का पढ़ पढ़ चुके हैं ऑलरेडी कि संगत कोण बराबर हो तो समरूप होंगे, संगत भुजाएं अनुपातिक हो तो समरूप होंगे। आज वो बता रहा हूं, वो देखिए। अगर मान लीजिए कि एक त्रिभुज है ए बी सी, और एक चीज और भी दिमाग में रखिएगा कि दो त्रिभुज समरूप होने के लिए कोई जरूरी नहीं है कि दोनों त्रिभुज इक्वल हो, छोटे बड़े भी हो सकते हैं, इक्वल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो मैंने एक त्रिभुज ए बी सी लिया और एक त्रिभुज यहां पर डी ई एफ लिया। सारी शर्तों को मैं यहां पर नोट कर रहा हूं, एक एक करके सीखिएगा कि अगर इन दोनों त्रिभुज को समरूप सिद्ध करना है, दिखाना है, तो हमें जिसका नाम है जो कि कल ऑलरेडी आप लोग इसको पढ़ चुके हैं, इसका मतलब है देखिए angle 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 similarity, angle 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 similarity. Question में हम लिख सकते हैं एंगल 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 सिमिलैरिटी। इसका मतलब अगर किसी त्रिभुज के तीनों कोण तीनों कोण के क्रमशः बराबर है तो वो दोनों त्रिभुज अगर ये ए डी के बराबर है तो हम कहेंगे त्रिभुज ए मोबाइल स्विच ऑफ करेंगे तब फोन नहीं करेंगे, ठीक है ना। नेटवर्क इशू नहीं है, ये कॉल कर रहे हैं लोग, कॉल इस समय कर रहे हैं ज्वाइन होने के लिए, तो इस समय कहां से हो पाएगा, अब क्लास जो है रन कर रहा है, ठीक है, अब ठीक है, ओके ओके। तो देखिए अगर किसी त्रिभुज के तीनों कोण, यानी ए किसके बराबर हो गया डी के, बी किसके बराबर हो गया ई के, और सी बराबर हो गया एफ के, तो हम जो है नाम रख सकते हैं इस तरह से कि त्रिभुज ए बी सी समरूप। अब बताइए ए के बराबर कौन है डी, यहाँ पर डी लिखेंगे, बी के बराबर है ई, ई लिखेंगे, और सी के बराबर है एफ, अर्थात हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, similar triangle A D E F. तो बताइए पहली शर्त शॉर्टकट में मैं यहाँ लिखा हूं, आप लोगों को याद रहेगा, एंगल एंगल समरूपता, यानी अर्थात किसी त्रिभुज के अगर तीनों कोण से तीनों कोण बराबर हो तो उन दोनों उन त्रिभुज को समरूप त्रिभुज कहते हैं। अगर आप लोगों को समझ में आ गया है तो ओके बोलिए, ताकि मैं दूसरा इस शर्त बता सकूं, ठीक है, ओके। ये हो गया आपका समरूपता की पहली शर्त एंगल एंगल समरूपता। दूसरा शर्त देखिए, दूसरा शर्त है कि यही ट्रायंगल आपका भुजाएं अनुपातिक है तो दोनों त्रिभुज समरूप कहलाएगा। जैसे यदि ए बी बटा डी ई बराबर बी सी बटा ई एफ, कि ये दोनों त्रिभुज क्या है, त्रिभुज ए बी सी समरूप। अब थोड़ा नाम सोच के पकड़ेंगे, देखिए ए बी तो इसमें का डी, डी यहां पर लिख लिए, तो इसमें से जो बच गया उसको लास्ट में लिख देंगे। देखिए डी ई है, डी ई एफ, इस तरह से कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी त्रिभुज डी ई एफ के समरूप है। अब से भाई फिर एक बार समझ लीजिए, साइड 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 समरूपता, यानी कि हिंदी में बोलेंगे भुजा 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 समरूपता। अर्थात किसी त्रिभुज के अगर तीनों भुजाएं अनुपातिक हो, बराबर नहीं कह रहा हूं, अनुपातिक हो, तो दोनों त्रिभुज समरूप कहलाते हैं। अर्थात ए बी बटा डी ई बराबर बी सी बटा ई एफ बराबर ए सी बटा डी एफ। अगर ऐसा है तो समझ लीजिए कि तीन दोनों त्रिभुज क्या है, समरूप है। क्लियर है? दो शर्त आप लोग कल ही पढ़ चुके हैं, उसी को मैं आज रिपीट किया हूं। तो दो शर्त हो गया आपका, मैं साइड में इसको लिख भी दे रहा हूं, देखिए। पहला शर्त हो गया एंगल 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 समरूपता, और दूसरा साइड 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 सिमिलरिटी। दोनों समझ में आया है? राजपूत संटू सिंह जी जी ओके। तो angle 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 side side side, यानी किसी त्रिभुज के तीनों भुजा से तीनों भुजा अगर अनुपातिक है तो त्रिभुज समरूप होते हैं। तीसरी शर्त देखिए, तीसरी है कोण, ठीक है ना, कोण भुजा कोण समरूपता। इसको हम लोग शॉर्टकट में लिखेंगे कैसे, देखिए, angle side angle, angle side angle समरूपता, ठीक है। यानी अगर किसी त्रिभुज के, अगर किसी दो त्रिभुजों के दो कोण और कहीं का भुजा नहीं ले लेंगे, उनके बीच का भुजा, जैसे angle B, suppose that angle B बराबर है एंगल ई के, ठीक है, और एंगल सी बराबर है एंगल एफ के। मान लीजिए ऑलरेडी आपको देख चुका है, और तब तक हमें जानकारी मिल गया कि बी सी बराबर ई एफ, ठीक है, बी सी बराबर ई एफ। अगर ऐसा आपको मिलता है तो इसको कहेंगे, देखिए, angle side angle, angle side angle. अब समझ में आ रहा है आप लोगों को, यानी कि साइड जो है दोनों कोणों के बीच का ही चाहिए, ठीक है भाई। इसका यूज भी बताएंगे, आप लोग घबराइए मत। अभी मैं ये सिद्ध करने के लिए आपको सिखा रहा हूं कि दो त्रिभुज देखकर आप कैसे जानेंगे कि ये समरूप है कि नहीं। अगर समरूप नहीं जानेंगे तो कोई एक भुजा छुपा देगा तो कैसे निकालेंगे। जब समरूप होगा तभी तो भुजाएं अनुपातिक होगी, अनुपातिक होगी तो कोई भी भुजा को हम निकाल सकते हैं। इसका यूज यही है कि जब दो त्रिभुज को समरूप देख पाएंगे आप लोग, ठीक है, तब जाकर के उसे समरूप आप दिखा पाएंगे, ठीक है। सही हो जाएगा भाई, सही होगा, ठीक है। तो इसका नाम हो गया, तीसरा शर्त क्या हो गया, एंगल साइड एंगल समरूपता, ठीक है। और एक लास्ट शर्त है आपका ये जो है चार नंबर, कोण कोण समरूपता। कोण कोण समरूपता का मतलब angle angle similarity, angle angle similarity, ठीक है। ये बहुत ही आसान तरीका है इसको जानने के लिए कि अगर किसी त्रिभुज के दो कोण से दो कोण बराबर हो, जैसे मैं कह रहा हूं कि कोण ए बराबर कोण डी, कोण ए कोण डी के बराबर हो गया, उसके बाद से कह रहा है कि कोण बी बराबर कोण ई, तीसरे के बारे में जानकारी नहीं दे रहा है। तो ये बताइए जब दो कोण से दो कोण बराबर है तो तीसरा आप सोच सकते हैं कि ऑटोमेटिक अपने आप बराबर होगा, क्योंकि तीनों कोणों का योग क्या होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तीनों कोणों का योग होता है एक सौ अस्सी डिग्री। जब दो कोण उतना ही है, दो कोण इतना ही है, तो एक सौ अस्सी में से दोनों को घटाने पर इक्वल ही आएगा, यानी कि तीसरा कोण आप समझ सकते हैं ऑटोमेटिक बराबर अपने आप हो जाएगा, ठीक है। तो इसी को कहा गया कि अगर किसी त्रिभुज के दो कोण से दो कोण अगर बराबर है तब भी हम गारंटी के साथ कह सकते हैं कि दोनों त्रिभुज क्या है, समरूप है। नाम कैसे रखेंगे, तो ए बी त्रिभुज ए बी सी अपने मन से लिख लिए, दो कोण बराबर था सी लिख लिए, तो उसमें क्या भी देखिए डी ई एफ, इस तरह से कहेंगे कि ए बी सी समरूप डी ई एफ, ठीक है। तो देखिए जैसे प्रूफ कह रहे हैं कि भाई प्रूफ कीजिए, तो देखिए ऐसे हो जाएगा। जैसे मान लीजिए सत्तर डिग्री है, ये पचास डिग्री है, ये भी सत्तर डिग्री है, ये भी पचास डिग्री है, तो बताइए दो कोण ऑलरेडी आपको बराबर दिख रहे हैं ना, तो बताइए तीसरा कोण इसमें बताइए आप ही लोग, मैं नहीं बताऊंगा, तीसरा कोण कितना होगा बताइए, साठ डिग्री। तो बताइए इसमें का तीसरा कोण कितना होगा, साठ ही होगा। तो बताओ प्रूफ नहीं हो गया कि दो कोण से दो कोण अगर बराबर है तो तीसरा ऑटोमेटिक बराबर होगा। और जब तीनों कोण बराबर हो गया तो पहला शर्त आपने पढ़ा था कि एंगल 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 वो लागू हो जाएगा कि नहीं, अर्थात दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि त्रिभुज की समरूप होने की चार चार क्राइटेरिया है, चार चार शर्त है। पहला है आपका एंगल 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 समरूपता, दूसरा है साइड साइड साइड, तीसरा है एंगल साइड एंगल, और ये आपका चौथा हो जा रहा है एंगल एंगल समरूपता, ठीक है, कोण कोण समरूपता। चलिए ये थियरम नहीं था, बारह नंबर पॉइंट के नाम से मैं आप लोगों को सिखाया, ये थियरम नहीं है, बस जो है आपको समरूप दिखाने के लिए तरीके दिखाए, ठीक है। अब मैं थियरम बताने जा रहा हूं तेरह नंबर, उसको ध्यान दीजिएगा।
या इस पर कह रहे थे कि एक उपयोग बता दीजिए, तो मैं उपयोग दिखा रहा हूं। देखिए मैं कहूं कि यदि दो त्रिभुज दो त्रिभुज इस प्रकार है, इस प्रकार है कि, अब ध्यान दीजिएगा, अब इसका यूज सिखा रहा हूं मैं आपको, P Q R L M N, ध्यान दीजिएगा मैं इसका यूज सिखा रहा हूं, कह रहे थे कैसे यूज करेंगे। आपको दे रहा है कि यदि दो त्रिभुज इस प्रकार है कि, अब यहां फिगर देखिए सत्तर डिग्री, ठीक है, उसके बाद से यहां दे दिया आपका पचास डिग्री, फिर यहां दे दिया आपका सत्तर डिग्री, यहां दे दिया पचास डिग्री, समझिएगा बात। उसके बाद यहां लिखा दस, यहां लिखा बारह, यहां लिखा आठ, उसके बाद से यहां लिख रहा है बीस, यहां लिख रहा है पच्चीस, यहां लिख रहा है एक्स। हम कह रहा हूं कि कोई भी स्टूडेंट बताए एक्स का वैल्यू क्या होगा। चलिए मैं एक मिनट टाइम दे रहा हूं, अगर कोई भी स्टूडेंट समझ पाया है तो एक्स का मान बताए कि एक्स क्या होगा, तब हम समझेंगे कि कल का थ्योरम समरूपता वाला और आज का ये जो है चीज समझ पाए हैं। बताइए बताइए। समरूपता को इंग्लिश में सिमिलैरिटी बोलते हैं Amit Kumar ji. Similarity of triangle, यानी कि दो चीज एक जैसे हो, एक रूप के हो तो उसे सिमिलर बोला जाता है, सिमिलर। देखिए गौतम जी साठ बता रहे हैं आंसर कि x का मान साठ होगा, ठीक है। बताइए मैं भुजा पूछ रहा हूं तो एक डिग्री बता रहे हैं, ये जो है भुजा का मान आपको बताने को बोला गया है। एक आदमी बता रहे हैं, प्रियांशु बता रही है साढ़े बारह, रत्ना सिंह ये भी बता रही है साढ़े बारह यानी बारह दशमलव पांच। अब मैं समझा रहा हूं इसका कि कैसे जो है उपयोग करते हैं, जो लोग पूछ रहे थे। देखिए since angle P is equal to, ध्यान से देखिएगा, angle P is equal to angle N is equal to सत्तर डिग्री। आप लोगों को दिख रहा है कि P और N दोनों कितना है, angle P is equal to angle N is equal to सत्तर डिग्री, दोनों में एक एक कोण बराबर हो गए। अब देखिए इसमें angle R is equal to, इसमें का कौन है L, angle L बराबर पचास डिग्री। अगर दो त्रिभुज के दो कोण बराबर दिख गए तो बताइए एंगल एंगल समरूपता से दोनों त्रिभुज क्या हो गए, समरूप हो गए। थोड़ा नाम पकड़िए तो त्रिभुज पी आर, देखिए ध्यान सुनिएगा, P R Q, P R Q समरूप, पी के जगह पर कौन है? एन, आर के जगह पर कौन है? बोलिए, आर के जगह पे एल है, सॉरी यहाँ एल है, एल, और बच गया कौन उसमें? एन एल के बाद से बच गया कौन? एम। बताइए ये फायदा समझ में आ रहा है आप लोगों को कि हमने त्रिभुज को समरूप दिखा दिया कि कौन त्रिभुज किसके समरूप है। और जब समरूप हो गया तो आप लोग कल का पढ़े हैं थ्योरम की इसकी भुजाएं अनुपातिक होती है, तो चलिए इसकी भुजाएं को अनुपातिक दिखाया जाए। इसमें का लिख रहा हूं पी आर, तो उसमें का क्या होगा? N L. इसमें का लिख रहा हूं आर क्यू, तो उसमें का क्या होगा? L M. इसमें का लिख रहा हूं पी पी क्यू, तो उसमें का क्या होगा? N M. आप फिलिंग the blanks रखिए, पी आर का वैल्यू आप देखिए, P R is equal to बारह है, एन एल देखिए एन एल आपका बीस है, आर क्यू देखिए आर क्यू आठ है, और उसमें का देखिए एल एम, एल एम कितना है? पच्चीस है। फिर इसमें का पी क्यू देखिए दस है, और इसमें का जो है एन पी देखिए, N P sorry sorry N P नहीं है, कौन है भाई? N M, N M कितना है? एन एम आपका बीस बीस है, और एन एम कितना लिखे? एन एम जो है यही तो पूछ रहा है कि एन एम क्या है, यानी कि एक्स। अब ये समझ में आया आप लोगों को? ठीक है। अब देखिए इसको अगर हम लोग कैंसिल कर दें, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, इससे इससे काम ले लें अपना, तो इसको कैंसिल कर रहे हैं तो देखिए बारह एकम बारह एक्स बराबर बीस दहा में दो सौ, कटाइए चार तीन आई बारह, चार पचे बीस, एक्स बराबर पचास बटा तीन सेंटीमीटर। ठीक है, एक्स बराबर पचास बटा तीन सेंटीमीटर। अच्छा एक बार और शुरू से बताएं, चलिए छोड़ दीजिए इसको। देखिए एक बार और देख लीजिए आप लोग, ऐसे है ए बी सी, मैं कह रहा हूं कि ये पचास डिग्री है, ये अस्सी डिग्री है, दो कोण दिया हुआ है। इसमें दे रहा है ये देखिए एल एम एन, इसमें भी ये दे दिया है पचास डिग्री और ये अस्सी डिग्री। तो बताइए दो कोण से दो कोण बराबर दिख रहा है ना, तो हम कहेंगे कि एंगल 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 समरूपता से दोनों त्रिभुज क्या हो गए? समरूप। अब थोड़ा फास्ट इसका नाम रखना सीखिए, त्रिभुज ए बी सी, समरूप त्रिभुज ए के बराबर कौन है एल, बी के बराबर कौन है एम, तो बच कौन गया एन। ये समरूप त्रिभुज का नाम रखने आपको आ गया। उसके बाद से इसमें दे देगा, जैसे ये बीस दे दिया है, ठीक है, ये दस दे दिया है, ये आपका चालीस दे दिया है, ये मान लीजिए कि आपका बीस दे दिया है, यहाँ पर आपका पच्चीस दे दिया, यहाँ पर एक्स दे दिया। अब सोचिए एक्स का मान पूछ रहा है, तो आप लोग पढ़े हैं कि दो त्रिभुज जब समरूप हो जाते हैं तो संगत भुजाएं क्या होती है, अनुपातिक होती है। तो देखिए इसमें बनाकर कुछ भी नहीं लिखा जा सकता है, वो सेट करके सवाल मिलता है। मैं पिछली बार जो दिए थे क्वेश्चन वो बिना सेटिंग का मैं दे दिए थे, बस ये पता करने के लिए कि समरूप लिख के भुजाएं अनुपातिक आप लोग लिख सके। इस बार मैं सोच कर बनाया हूँ इस क्वेश्चन को, थोड़ा इस बार हल कीजिए। तो देखिए ए बी, तो इसमें बटा में क्या होगा एल एम, इसमें क्या होगा बी सी, संगत भुजाएं अनुपातिक होती है, यही चीज बता रहा हूं मैं। इसमें क्या हो जाएगा एम एन, इसमें क्या लेंगे ए सी, तो उसमें क्या हो जाएगा आपका एल एन। बोलिए यहां तक आप लोग को समझ में आ रहा है कि दो त्रिभुज समरूप हो गए तो भुजाएं अनुपातिक होगी। ओके, तो बताइए ए बी कितना है आपका बीस, एल एम कितना है देखिए उसमें दस, बी सी कितना है चालीस, फिर उसके एम एन कितना है बीस, इसमें का ए सी कितना है पच्चीस, तो पूछ रहा है कि एल एन कितना है एक्स। क्या आप ज्ञात नहीं कर पाएंगे? इसको कैंसिल कीजिए, इसको किसी एक को लेकर हल कर लीजिए। चलिए इसको लेकर हल करते हैं, बीस दूनी चालीस, two x equal to twenty five, तो एक्स इक्वल टू बारह दशमलव पांच सेंटीमीटर। यही इसका इस्तेमाल है जो अभी तक मैंने बताया कि अगर किसी त्रिभुज की भुजाएं छुपा दी जाए तो उसे समरूप दिखाकर हम उसे ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, चलते हैं हम आगे की ओर। अब थ्योरम स्टार्ट करते हैं तेरह नंबर। ठीक है, देखिए तेरह नंबर प्रमेय है, प्रमेय तेरह थर्टीन। ठीक है, प्रमेय तेरह नंबर जो देख रहा है उसको मैं एक और नाम दे सकता हूं इस पर, इसे क्षेत्रफल संबंधी प्रमेय बोलते हैं। क्षेत्रफल संबंधी प्रमेय। तो इस थ्योरम को आपको याद करने का भी तरीका मैं सिखा रहा हूं कि अगर किसी ज्योमेट्री के प्रश्न में, अगर किसी ज्योमेट्री के प्रश्न में, भाई थ्योरम पर ध्यान दीजिए, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, सुनिए, ये क्षेत्रफल के, जब भी ज्योमेट्री के प्रश्न में क्षेत्रफल से संबंधित सवाल आपसे पूछेगा तो आप समझ जाइएगा कि ये तेरह नंबर प्रमेय जो पढ़ाने जा रहा हूं यही उसमें यूज हुआ होगा, इसीलिए इसका नाम दिया गया है क्षेत्रफल संबंधी प्रमेय। अब ये प्रमेय क्या है तो यहां पर मैं लिख रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यदि देखिएगा, यदि दो त्रिभुज यदि दो त्रिभुज समरूप हो समरूप है तो उनके क्षेत्रफल उनके क्षेत्रफल का अनुपात, देखिए इसमें बहुत से नॉलेज आपको मिलने वाला है। उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनके संगत भुजाओं, ठीक है, कामा, माध्यिकाओं, मीडियन है ना, माध्यिकाओं, परिमापों, ठीक है, तथा संगत ऊंचाइयों के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, अनुपात के बराबर होता है। देखिए लिखने में कितना बड़ा है, लेकिन आप लोग एक लाइन में इसको समझेंगे। देखिए अगर मान लीजिए एक त्रिभुज है आपका ए बी सी और एक त्रिभुज हो गया यहां पर डी ई एफ। आपको कहीं से किसी तरह पता चल चुका है कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के, यहां तक क्लियर है? अगर मान लीजिए आपको पता चल एफ, तो समझ लीजिए क्या दो समरूप त्रिभुज है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात यानी कि area of area of triangle A B C बटा area of triangle D E F. देखिए ए आर का मतलब एरिया हुआ, यानी त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटा त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल उतना ही होगा जितना कि उनकी संगत भुजाओं, संगत भुजा बोलिए ए बी तो उसमें का डी ई, इसका वर्ग कर दोगे, एकदम गारंटी है कि दोनों के एरिया का अनुपात दोनों की संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होगा। चे अमित कुमार जी पूछ रहे हैं कैसे पता चलेगा कि क्वेश्चन में दिया रहेगा तभी तो। यस भाई, आपको देगा कि दो त्रिभुज समरूप है, पहले ही क्वेश्चन में लिखेगा कि यदि दो त्रिभुज समरूप है और एक का क्षेत्रफल बीस वर्ग मीटर है तो दूसरे का क्या है, ऐसा देगा। इसलिए तो मैं कह रहा हूं कि किसी तरह आपको पता चल चुका रहेगा कि दोनों त्रिभुज समरूप है, तब के लिए थ्योरम काम करेगा कि दोनों के क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होगा। और भी बोलिए, इसकी भुजा लेंगे बी सी तो इसका भुजा हो जाएगा ई एफ, इसका भी वर्ग करोगे उतना ही आएगा। इसकी भुजा लेंगे ए सी तो उसका भुजा ले लेंगे डी एफ, इसका भी वर्ग करेंगे तो उतना ही होगा। तो बताइए इसमें से कोई अगर एक देकर एक पूछेगा तो आप इससे ज्ञात कर सकते हैं। यहीं तक नहीं, अभी आगे भी थ्योरम बढ़ रहा है, आगे भी बढ़ रहा है कि इनकी संगत ऊंचाई हो। अगर मान लीजिए इसकी ऊंचाई पता हो गई एच वन और इसकी ऊंचाई हो गई एच टू, तो आप लिख सकते हैं H one by H two का होल वर्ग, ये भी चलेगा, ठीक है। अगर एक और चीज दिया है माध्यिका, अगर मान लीजिए इसकी माध्यिका खींची गई है ऐसे, इसकी माध्यिका है ऐसे, तो इसकी माध्यिकाओं के वर्गों के अनुपात के भी बराबर होता है, अर्थात पहले की माध्यिका बटा दूसरे की माध्यिका का वर्ग भी हो सकता है, ठीक है। इसमें एक चीज और लिखे हैं यहाँ पे, परिमापो, यानी त्रिभुज ए बी सी का परिमाप जानते हैं ना, ए बी धन बी सी धन सी ए, यानी कि शॉर्टकट में लिख दे रहा हूं यहाँ पे पी वन बटा पी टू का होल वर्ग भी ये काम करेगा, ठीक है। तो ये चीज समझ पाए हैं अगर तो बोलिए, मैं एक एग्जांपल अभी समझा दूंगा इसको कि कैसे क्वेश्चन आएगा, कैसे हल करेंगे। ये थ्योरम बोल पाएंगे आप लोग? जैसे मैं बोल रहा हूं सुन लीजिए, एक बार बोल रहा हूं सुनिए। माध्यिका को इंग्लिश में मीडियन बोलते हैं अमित जी, मीडियन बोलते हैं। कल नहीं थे क्या यार? कल का सारा चीज भाई क्लियर कराया हूं। मीडियन यानी कि वर्टेक्स से उसके बेस के मध्य बिंदु को मिलाने वाली लाइन, ठीक है। वर्टेक्स से बी सी के मिडिल पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन होती है वह जो है मीडियन कहलाती है। चलिए एक बार और इस थ्योरम को मैं बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा।
अब शॉर्टकट में बता रहा हूं, देखिए अगर मान लीजिए कि यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के, अगर ऐसा आपको पता चल गया है कि दो त्रिभुज, अब से बता रहा हूं भाई सुनिए, यह त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज डी ई एफ, तो क्या क्या होगा देखिए। जैसे एक त्रिभुज आपका यहां हो गया ए बी सी और एक त्रिभुज ये हो गया आपका डी ई एफ, और दोनों त्रिभुज समरूप है, आपको पहले से जानकारी मिल गया है। तो क्या क्या हम इसके बारे में जान जाएंगे देखिए। Area of triangle A B C यानी इस त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा एरिया ऑफ त्रिभुज डी ई एफ, यानी ये दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उतना ही होगा जितना कि इनकी संगत भुजाओं के वर्गों का अनुपात होगा। तो बताइए इसकी संगत भुजा ए बी है तो इसकी संगत भुजा डी है, इसके वर्ग कर देंगे तो ये फार्मूला आपको काम करने लगेगा। तो बताइए ए बी दे देगा, डी दे देगा, इसका एरिया दे देगा, इसका एरिया पूछेगा तो क्या आप नहीं निकाल लेंगे? ये चीज समझ गए आप लोग कि दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। अगर मान लीजिए इसमें का भुजा बीसी दे दिया है तो क्या करेंगे, बीसी, देखो यहां से बीसी, इसमें का भुजा क्या लेना पड़ेगा, ईएफ का होल वर्ग, ये भी काम करेगा, ठीक है। इसमें का भुजा मान लीजिए ले लिए एसी, तो इसमें का भुजा डीएफ भी ले लेंगे तो आपका वही चीज होगा, ये इस बता रहा हूं मैं। अगर इसमें की ए ऊंचाई दे दिया है एच वन, इसमें का ऊंचाई एच टू, तो इसी के बराबर में हम लिख सकते हैं एच वन बटा एच टू का होल स्क्वायर, किसके बराबर में, इसी के बराबर में। यानी हाइट की बात करेगा तो हाइट भी लेकर के ये सवाल लगाया जा सकता है, ठीक है। तो मैं एक क्वेश्चन लिख करके और उसको हल करके दिखा रहा हूं कि इस थ्योरम को कैसे हल करेंगे। तो क्षेत्रफल संबंधी प्रमेय को एक बार बोलने का प्रयास कीजिए आप लोग अपने से, देखिए कैसे। यदि दो त्रिभुज समरूप है, एक लाइन का है बस याद हो जाएगा, ये दो त्रिभुज समरूप है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, उनकी संगत ऊंचाइयों के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है, उनकी संगत माध्यिकाओं के वर्ग के अनुपात में भी होता है, उनकी संगत परिमाप के वर्ग के अनुपात में भी होता है। यानी कई तरह से ये काम करता है थ्योरम। जैसे जैसे मैं एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने रख रहा हूं, देखिए एक ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, देखा इस तरह से कि यदि त्रिभुज पी क्यू आर तथा ऐसे ऐसे रहने दीजिए, यदि दो समरूप या दो समरूप त्रिभुजों दो समरूप त्रिभुजों की क्षेत्रफल क्रमशः क्रमशः चौसठ तथा छत्तीस वर्ग सेमी है सेमी है तो यदि प्रथम त्रिभुज की एक भुजा एक भुजा चार सेंटीमीटर है चार सेंटीमीटर है तो दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा क्या होगी, संगत भुजा क्या होगी। बस यही सवाल आपका रहेगा, मात्र एक लाइन में हल करेंगे। देखिए कैसे हमने समझ गया कि दो त्रिभुज समरूप है। देखिए कुछ लोग पूछ रहे थे हमसे कि कैसे जानेंगे कि समरूप है, देखिए कैसे जान गए हम। इसमें दिया है खुद कि दो त्रिभुज समरूप है, तो जब दो त्रिभुज समरूप है तो हमको एक लाइन बस फार्मूला लिखना है कि एरिया ऑफ फर्स्ट ट्रायंगल बटा एरिया ऑफ सेकंड ट्रायंगल बराबर संगत भुजा। तो पहले की भुजा कितना दिया है चार सेंटीमीटर, दूसरे की भुजा पूछ रहा है सपोज that x होगा, तो वर्गों के अनुपात में इसके होता है ना। चलिए फार्मूला रखते हैं, area of first triangle sixty four, area of second triangle thirty six बराबर फोर अपान एक्स का होल स्क्वायर। अब सॉल्यूशन आपके हाथ में, सोचिए कैसे करेंगे। ठीक है, बताइए अगर दोनों पक्षों का वर्गमूल कर दिया जाए तो आठ बटा छ बराबर चार बटा एक्स, चार दूनी आठ, दो तिहाई छ, एक्स बराबर तीन सेंटीमीटर आंसर। यानी कि पहले त्रिभुज की अगर भुजा चार सेंटीमीटर है तो दूसरे की गारंटी है कि उसकी संगत भुजा तीन सेंटीमीटर रही होगी। आया है समझ में? ठीक है, तो ये क्षेत्रफल संबंधी थ्योरम आपको तभी याद आएगा जब किसी ज्योमेट्री के प्रश्न में एरिया की बात करेगा, तो आप समझ लीजिए कि यही थ्योरम वहां पर अप्लाई होगा। ठीक है, तो देखिए इसमें जो है आप लोगों को बारह कितने थ्योरम हो गए, इसमें ये तेरह नंबर थ्योरम था ना, तेरह के बाद से देखिए इसमें कौन से थ्योरम जो है जानने हैं हम लोगों को। अब इसके बाद से कुछ इजी इजी थ्योरम आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। ये थ्योरम लंबा था थोड़ा, लेकिन हमें आशा है कि आप लोग समझ गए होंगे, आप बोल भी सकते हैं। अब सिंपल सा देख लीजिए एक बार, यह दो त्रिभुज समरूप है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। बस यही ना बोलना है। या करके बोल सकते हैं कि उनकी संगत ऊंचाइयों के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है। या करके भी बोल सकते हैं कि उनकी संगत परिमापों के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है। चलिए प्रमेय चौदह, ये फोर्टीन नंबर थ्योरम क्या है थोड़ा ध्यान दीजिएगा। आप लोगों को पहले से मैंने बता चुका हूं डिफिनीशन केंद्रक का। केंद्रक किसे कहते हैं? Centroid. Amit Kumar ji centroid, what is centroid? तो आप लोगों को बताया गया था कि मध्यिकाओं का कटान बिंदु, त्रिभुज की तीनों मध्यिकाएं जिस बिंदु पर काटती है उसे सेंट्रोइड या हिंदी में केंद्रक बोलते हैं। तो एक केंद्रक से संबंधी एक प्रमेय है, देखिए कि त्रिभुज यानी किसी भी त्रिभुज, त्रिभुज का केंद्रक, त्रिभुज का केंद्रक माध्यिकाओं को, मीडियन माध्यिकाओं को सदैव दो संबंधे एक के अनुपात में अंतः अंतः विभाजित करता है, विभाजित करता है। अब देखिए आप लोगों को केवल याद कर लेना है इस चीज को, ये जो है प्रूफ वगैरह तो आप लोगों को करना नहीं है, केवल याद करना है। तो त्रिभुज का केंद्रक माध्यिकाओं को सदैव दो संबंधे एक के अनुपात में काटता है, अर्थात ये फिगर से देखिए, अगर मान लीजिए एक त्रिभुज मैंने बनाया एबीसी, तो ए से बीसी की माध्यिका मैं खींच रहा हूं और इसके मिडिल पॉइंट पर ले जाके मिला रहा हूं, ठीक है। जैसे इसको ले आकर मैंने मिला दिया डी पर, तो कोई पूछे कि एडी क्या है, तो आप बताएंगे कि एडी भुजा बीसी की माध्यिका है यानी कि मीडियन है। अब मैं एसी की माध्यिका खींच रहा हूं, मिडिल पॉइंट देख सकते हैं यहाँ पर दिख रहा है, तो इसको ले जाकर मैंने मिला दिया, ये हो गया ई। अगर कोई पूछता है कि बी क्या है, तो कहेंगे बी एसी की माध्यिका है। अब मैं इसके मिड पॉइंट को मिला रहा हूं यहां से, इसको लेकर आए तो ये हो गया आपका एफ। तो अगर कोई पूछता है कि सी एफ क्या है, तो कहेंगे ए बी की माध्यिका है। तीनों माध्यिकाओं एक दूसरे को कहाँ काटती? जी पर, जी फॉर ये बताए थे एक दिन कि केंद्रक को क्या कहते हैं, गुरुत्व केंद्र यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी बोलते हैं, इसलिए मैं इसको ओ से ना दिखाकर जी से दिखाया, ठीक है। तो ये थ्योरम कहता है कि ये केंद्र त्रिभुज की जो ये माध्यिका देख रहे हो इसको दो टुकड़ा में बांटती है, लेकिन इस प्रकार बांटती है कि सदैव एक टुकड़ा दो हिस्सा रहता है और एक टुकड़ा एक हिस्सा, दो संबंध एक। जैसे मान लीजिए पंद्रह सेंटीमीटर है तो पंद्रह सेंटीमीटर के तीन टुकड़े होंगे, पांच पांच पांच, तो ये दस हो जाएगा ऊपर और पांच हो जाएगा नीचे। समझ पा रहे हैं आप लोग? अब सवाल ये है कि दो संबंध एक उल्टा लड़के समझ लेते हैं कैसे। कुछ लोग सोचते हैं कि दो इधर है एक इधर है, तो ऐसा नहीं है। जो शीर्ष से रहेगा, शीर्ष वाला दो हिस्सा रहेगा और जो बेस रहेगा वो एक हिस्सा रहेगा। तो बताइए आप लोग सीजी कितना होगा? सीजी सीजी किसी भी त्रिभुज में, शुभम जी किसी भी त्रिभुज में नियम फॉलो करेगा, ये दो हो जाएगा, ये एक हो जाएगा, फिर इसमें देखेंगे तो ये दो हो जाएगा और एक हो जाएगा। तो हम इसको गणित के रूप में लिख सकते हैं कैसे, देखिए ए जी संबंधे डी जी बराबर दो संबंधे एक, सी जी संबंधे एफ जी, ठीक है, बराबर दो संबंधे एक, बी जी संबंधे ई जी बराबर दो संबंधे एक। अगर किसी को डाउट है तो आप पूछे। नॉर्मल देखने पर आधा आधा दिखेगा, नहीं दिखेगा शुभम जी, आप इंची से एक स्ट्रक्चर कीजिएगा घर पे ट्रायंगल और माप करके देखिएगा कि आधा हो पा रहा है, कभी भी आधा नहीं हो सकता है, ठीक है, हमेशा दो संबंधे एक ही रहेगा। तो बताइए ये थ्योरम कितने लोगों को समझ में आ गया कि त्रिभुज का केंद्रक माध्यिकाओं को सदैव दो संबंधे एक के अनुपात में काटती है। ओके, तो देखिए इस पर क्वेश्चन कैसे पूछता है, अभी बता रहा हूं आपको। ये क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, एक ट्रायंगल बनाएगा इसे, ठीक है, और यहां पर पी क्यू आर लिख देगा इसे, और यहां पर एक पॉइंट लेगा और इस तरह दिखा देगा। उसके बाद से इसको ज्वाइंट कर देगा, ठीक है। उसके बाद इस पर भी पॉइंट लगा ऐसे बीच में, और इसको भी ले जा करके ज्वाइंट कर देगा, ठीक है। और यहाँ पर नाम रख देगा, कुछ भी नाम रख देगा ओ। अब आपसे पूछेगा कि बताइए अगर ये बारह सेंटीमीटर है तो बताइए एस है, ए क्यू ए, ए, एस मान लिए, ए टी है, तो कहेगा कि यदि ओ आर बराबर ओ आर बराबर बारह सेंटीमीटर तो ओ टी बराबर क्या, ओ टी बराबर क्या। अब जिसको ये थ्योरम समझ में आ रहा है उसको कुछ पूछेगा ना करेगा, वो तो डायरेक्ट ट्रिक मारेगा कि भाई हम जानते हैं कि ये मिड पॉइंट में मिल रहा है तो क्या है, मीडियन है, ये भी मिड पॉइंट में मिल रहा है तो क्या है, मीडियन है। अब मीडियन जो है जब काटता है तो उसको गुरुत्व केंद्र कहते हैं, यानी केंद्रक कहते हैं। और केंद्रक हमेशा माध्यिका को दो संबंध एक में बांटता है। तो बताओ दो हिस्सा मतलब बारह, तो एक हिस्सा मतलब छह, ये कितना हो जाएगा, छह सेंटीमीटर, ठीक है। दो गुना नहीं होगा, शीर्ष वाला ही बारह है तो आधार वाला आधा होगा ना। शुभम जी चौबीस कैसे होगा भाई, ये शीर्ष वाला डबल रहता है तो डबल है तो चौबीस बारह है तो ये आधा ना होगा, छह सेंटीमीटर, ठीक है, ओके ओके। तो आप लोगों का ये प्रमेय चौदह जो है एकदम क्लियर हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब चलिए प्रमेय पंद्रह पे आते हैं। प्रमेय पंद्रह, यह थ्योरम देखिए कब इस्तेमाल किया जाता है, जब किसी ज्योमेट्री के प्रश्न में ग्रेटर देन लेस देन का चिन्ह लगा हुआ दिख जाए कहीं भी, किसी जैसे विकल्प में लिखा है ऐसे A B greater than less than B C ऐसे कुछ लिखा है, तो आपको समझ आना चाहिए कि ये पंद्रह और सोलह दो थ्योरम है जिससे ग्रेटर देन और लेस देन के सारे सवाल होते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन मैं दूंगा, इसके बाद वाले को दूंगा, रुक जाइए। प्रमेय पंद्रह ये है कि किसी भी, भाई आप लोग घबराइए मत, मैं सारे थ्योरम जब पढ़ा लूंगा तो ज्योमेट्री के हर टाइप के क्वेश्चन मैं खुद लिखूंगा, आप लोगों से करवाऊंगा, उसके बाद मैं भी हल करूंगा, ठीक है। केवल मैं अभी थ्योरम की जानकारी देना चाहता हूं आप लोगों को कि कैसा थ्योरम होता है, कब जो है कौन सा थ्योरम मतलब कि हमें यूज करना है, ये पूरे थ्योरम को पहले हमें जानना है। अब बताइए कभी केंद्रक की बात आएगा तो ये थ्योरम आपको नहीं याद आएगा अमित जी, नहीं याद आएगा कि भाई केंद्रक जो है माध्यिका को दो संबंध एक के अनुपात में काटता है, इतना ही नहीं याद करना है आपको। चलिए इसको देखिए, किसी किसी त्रिभुज कि किन्हीं दो भुजाओं का योग, दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से सदैव बड़ा होता है। अब बताइए ये थ्योरम कितना आसान है। देखिए कह रहा है कि किसी भी त्रिभुज में, कोई भी त्रिभुज हो, उसके किसी भी दो भुजा को जोड़ेंगे तो गारंटी है कि तीसरी भुजा से वो क्या होगा, तीसरी भुजा से वो बड़ा ही होगा। जैसे ये मान लीजिए कि ये त्रिभुज एक हो गया ए बी सी, ठीक है, तो इसमें किसी भी दो भुजा को जोड़िए, A B plus B C, guarantee है कि ये बड़ा होगा ए सी से। अगर ऐसा नहीं होता है तो उस त्रिभुज का अस्तित्व ही नहीं है, वो त्रिभुज को नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है, उस त्रिभुज को बनाया ही नहीं जा सकता है। इसी तरह और बोलिए, B C plus C A greater than किससे हो जाएगा, ए बी से। इसी तरह एक बार और बोलिए, C A plus A B greater than B C. यानी कि ये थ्योरम तभी इस्तेमाल करना होता है जब किसी क्वेश्चन में विकल्प ऐसे दिए गए हो, ऐसा विकल्प दिए हो जिसमें ग्रेटर देन लेस देन का चिन्ह लगाया हो, सिद्ध करना होता है, तो वहां पर इस थ्योरम का आप इस्तेमाल करिएगा, इससे वो सवाल हो सकता है, ठीक है ना। तो कैसे इसको बोलेंगे कि किसी भी त्रिभुज में दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से सदैव बड़ा होता है। कोई डाउट है तो बोलिए। नो, ठीक है, चलिए ये आसान थ्योरम था। प्रमेय पंद्रह हो गया। अब देखिए पंद्रह के बाद से प्रमेय सोलह क्या है। प्रमेय सोलह भी आपका इजी है। किसी भी त्रिभुज में, किसी भी त्रिभुज में बड़ी कोण के बड़ी कोण के सामने की भुजा, सामने की भुजा छोटी कोण के सामने की भुजा से बड़ा होता है। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है किसी भी त्रिभुज में अगर दो कोण अलग अलग है, दो कोण अलग अलग है, ठीक है, तो बड़े कोण के सामने की जो भुजा होगी वह छोटे कोण के सामने की भुजा से निश्चित ही बड़ी होगी। ठीक है, ये पंद्रह नंबर भाई फिर से कह रहे हैं कोई अमित कुमार जी, तो पंद्रह नंबर में क्या बताए थे, नहीं ध्यान दिए क्या आप लोग कि लेकिन sir A B plus A C बराबर बी सी, ऐसा कभी नहीं होगा Amit ji. A B plus A C जोड़ के बी सी कभी नहीं होता है ट्रायंगल में। वो आप पढ़े होंगे, जानते हैं कहाँ पे, वो जो है सदिश अदिश स्केलर और वेक्टर में पढ़े होंगे कि ए बी धन बी सी बराबर सी ए, कभी भी ये मैथ में नहीं होता है, याद रखिएगा कि ए बी धन बी सी ए बराबर सी ए। अगर दो भुजाओं का जोड़ तीसरे के बराबर हो जाएगा तो ये जो है त्रिभुज का अस्तित्व ही खत्म होगा, उस त्रिभुज को खींचा ही नहीं जा सकता है। ठीक है, ओके, वो आप वेक्टर में पढ़े होंगे। किसी भी त्रिभुज में बड़ी कोण के सामने की भुजा छोटी कोण के सामने की भुजा से बड़ा होता है। देखिए कितनी सिंपल चीज है। जैसे मान लीजिए कि एक त्रिभुज हो गया है ए बी सी और ये त्रिभुज हो, एक ही त्रिभुज है, इसमें हमको पता है कि यह जो है कोण बड़ा है और यह कोण छोटा है। हमको ऑलरेडी पहले से पता चल गया है कि ये दो कोण है जो बराबर नहीं है, छोटे बड़े हैं। तो कहने का मतलब कि यदि कोण B greater than कोण C, अगर इतना आपको कहीं से नॉलेज मिल जाए तो आप गारंटी के साथ कहिएगा कि B यानी बड़े कोण के सामने की भुजा A C greater than छोटे कोण के सामने की भुजा ए बी। बोलिए कोई डाउट है तो बोलिए आप कि बड़ा कोण के सामने की भुजा छोटे कोण के सामने की भुजा से सदैव ही बड़ा होता है। ऐसे आप गेस भी कर सकते हैं, बताइए बड़ा कोण है तो मुंह ज्यादा फैलाया होगा तो ये जो है साइड बड़ा होगा कि नहीं, ये छोटा कोण है तो ये सिकुड़ा होगा तो ये साइड छोटा होगा ही होगा। ठीक है, तो एकदम सिंपली आपको याद हो जाएगा ये चीज कि किसी भी त्रिभुज में बड़ी कोण के सामने की भुजा छोटे कोण के सामने की भुजा से बड़ा होता है। फाइनल, बहुत नॉर्मल नॉर्मल थ्योरम इधर है अब, ठीक है, ओके। इसके बाद से सत्रह नंबर थ्योरम है। देखिए हम तो कल ही बताए थे ना कि इधर कुछ स्पीड बढ़ जाएगा, आराम से होंगे सब। सत्रह नंबर थ्योरम है, किसी भी त्रिभुज में किसी भी त्रिभुज में यदि दो भुजाएं दो भुजाएं समान है, समान का मतलब बराबर, दो भुजाएं समान है तो उनके सामने के कोण भी बराबर होंगे, बराबर होंगे। अब इसको ध्यान दीजिए, ये थ्योरम कह रहा है कि कोई भी त्रिभुज हो, ठीक है, कोई भी त्रिभुज हो, अगर आपको किसी तरह पता चल गया है कि इसकी दो भुजा बराबर है, अर्थात यदि ए बी बराबर ए सी, ए बी बराबर ए सी, अब वो कहीं से पता चल गया है कि ए बी किसके बराबर है, ए सी के बराबर है, ठीक है, तो ये अगर बराबर है इसके, तो थ्योरम कह रहा है कि इसके सामने के कोण भी, इसके सामने के कोण के गारंटी है कि बराबर होगा, अर्थात कोण सी, ए बी के सामने कौन है, सी, बराबर ए सी के सामने कौन है, बी। ये आपको जानकारी तुरंत हो जाएगी। बोलिए, ठीक है, हाँ भाई, तो अभी भी छत्तीस ही थ्योरम है, ठीक है ना, टोटल छत्तीस थ्योरम आपको बताएंगे। तो ये बताइए, इसको याद करने के लिए स्पेशल थोड़े अलग से टाइम देना है आप लोगों को, तो ये सब याद होता जा रहा है, जब सामने आएगा याद आएगा। कैसे बोलेंगे इसको एक बार देखिए, किसी भी त्रिभुज में यदि दो भुजाएं बराबर है तो उसके सामने के कोण भी बराबर होंगे। और एक चीज सुन लीजिए, हर थ्योरम का उल्टा भी सत्य होता है। इसको उल्टा कैसे बोलेंगे कि यदि किसी त्रिभुज के दो कोण बराबर है तो उसके सामने की भुजा भी बराबर होगी। समझ में आ रहा है? यानी हर थ्योरम का उल्टा आप बोल सकते हैं, वो आपके ऊपर है। ओके, जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक सवाल क्वेश्चन दे रहा है, ऐसे देखिए, देखिए अभी जो है जो पढ़ा लिखा आदमी है वो समझेगा नहीं तो वो सोचेगा कैसे बताएं। ए बी सी है, मैं कह रहा हूं कि ये बारह सेंटीमीटर है, ये दस सेंटीमीटर है, ये बारह सेंटीमीटर है। उसके बाद मैं कहा कि ये ये जो है अस्सी डिग्री है, तो बताओ ये कितना डिग्री होगा, ये कितना डिग्री होगा। तो कोई बताएगा एक्स और वाई का मान थोड़ा सा अपने से। मैं कह रहा हूं कि ये दस है, बारह है, बारह है, एक्स है, वाई है, तो एक्स डिग्री का मान बताओ और वाई डिग्री का भी मान बता दीजिए कोई भी आदमी। अस्सी चालीस, यूसुफ अशोक जी बता रहे हैं अस्सी चालीस, अच्छा अस्सी भी सुधार कर लिए हैं, ठीक है, सुधार कर लिए हैं आप लोग। तो देखिए कि जी यहाँ पर थ्योरम कैसे मैं यूज कर रहा हूं।
एसी किसके बराबर है? बीसी के। तो हमने थ्योरम पढ़ा कि अगर किसी त्रिभुज के दो भुजा बराबर है तो उसके सामने के कोण बराबर होंगे। तो बताइए इसके सामने कौन सा कोण है जी? अस्सी। तो इसके सामने कौन सा कोण है? एक्स। तो बताओ एक्स बराबर अस्सी हो गया कि नहीं हो गया? उसके बाद एक थ्योरम मैंने लगा दिया कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो अस्सी अस्सी एक सौ साठ यही हो गया, तो कितना होगा भाई? बीस। अब समझ में आया आप लोगों को? अगर कोई भी स्टूडेंट हो जिनको ये ना समझ में आया हो तो बोले, सारे लोग जवाब दे, सब यस यस बोल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी। चलिए ओके ओके ओके। तो ये आपका थ्योरम हो गया कि किसी भी त्रिभुज में यदि दो भुजाएं समान है तो उनके सामने के कोण बराबर होंगे, या दो कोण बराबर है तो उसके सामने की भुजा बराबर होगी, उल्टा भी आप बोल सकते हैं। ठीक है, अब आइए प्रमेय अठारह पे। प्रमेय अठारह तो बहुत हाईलाइटेड है, सब लोग जानते होंगे। प्रमेय अठारह एटीन, इसको एक और नाम से जानते हैं, अब आपको याद आएगा, पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय कोई है जिसको ये नहीं मालूम है? अच्छे भाई अमित जी आप लिख भी रहे हैं क्या? चलिए भाई अब पूछ कर ही इरेज करेंगे, पूछ कर ही इरेज करेंगे। सुनिए, पाइथागोरस प्रमेय सब लोगों को पता होगा, फिर भी मैं एक बार बता रहा हूं, ध्यान दीजिए। ये थ्योरम ये कहता है कि किसी समकोण, देखिए इन्होंने स्पेशल नाम दिया, अभी तक मैं केवल त्रिभुज त्रिभुज कह रहा था, अब इसमें बोल रहा है कि यदि सम समकोण, इस तरह लिखेंगे, किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण पर कर्ण पर बना वर्ग कर्ण पर बना वर्ग का क्षेत्रफल उसके शेष भुजाओं पर बने वर्गों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होता है।
ये थेल्स ने इसको सबसे पहले यही प्रूफ किया था। भले ही हम लोग शॉर्टकट में अब बोल लेते हैं कि कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग, लेकिन उन्होंने बहुत मेहनत करके इसको प्रूफ किया कि किसी भी समकोण त्रिभुज में, जैसे समकोण त्रिभुज मैंने बनाया, समकोण है ना, यहाँ पे राइट एंगल है ए बी सी, तो उन्होंने कहा था, एक छोटा सा बना रहा हूं तब आप लोग बढ़िया समझ में आएगा। देखिए एक समकोण त्रिभुज हो गया ए बी सी, उन्होंने कहा थे कि अगर इसके कर्ण पर एक वर्ग बनाया जाए, देखिएगा मैं वर्ग बना रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, स्क्वायर, इतना बड़ा स्क्वायर बना है ना। उन्होंने कहा था कि अगर किसी समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग का क्षेत्रफल उतना ही होता है जितना कि इनके दोनों शेष भुजाओं पर अगर वर्ग बनाया जाए, शेष दोनों भुजाओं पर वर्ग बनाया जाए, तो इसके और इसके क्षेत्रफल के योग के बराबर ही ये क्षेत्रफल होगा। ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? तो इसी को शॉर्ट में बोला गया, आपको पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है, तो इसका भुजा का काम कौन कर रहा है, एसी, तो एसी का स्क्वायर हो गया वर्ग का क्षेत्रफल। इसकी भुजा का काम कौन कर रहा है इस वर्ग का, एबी, तो बराबर एबी का स्क्वायर प्लस इस वर्ग का भुजा कौन है, बीसी, तो बीसी का स्क्वायर। इसी को आप लोग जो है और मॉडिफाई करके आराम से बोलते हैं कि कर्ण, देखिए हाइपोटेनस, कर्ण का square is equal to A B यानी क्या है, लंब, यानी कि परपेंडिकुलर, लंब का स्क्वायर प्लस बीसी क्या है, बेस यानी आधार, आधार का स्क्वायर। अब समझ में आया ये पाइथागोरस का थ्योरम क्या है, पाइथागोरस प्रमेय क्या है? अगर कोई पूछता है तो यही बोलेंगे आप लोग कि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग का क्षेत्रफल उसके शेष भुजाओं का क्षेत्र है, भुजा स्क्वायर होता है। Area of square equal to side का स्क्वायर। तो अगर किसी को प्रॉब्लम है तो हिंट करें, अगर नहीं प्रॉब्लम है तो आगे बढ़े, बस बोल करके इस थ्योरम को एक बार भाई इरेज करूं, पूछ रहा हूं कि एक बार और थ्योरम को रिपीट करूं, बोलूं, एक बार और सुन लीजिए। चलिए भाई क्लियर है, कह रहे हैं कि सब ठीक है, ठीक है। तो ये जो है आपका थ्योरम जो है कितने कंप्लीट हो गए आपके, आपके कितने थ्योरम कंप्लीट हुए, अठारह थ्योरम कंप्लीट हो गए। तो अभी थोड़ा सा टाइम देख लीजिए कि टाइम है तो अब आगे बढ़ाऊं, क्योंकि इसके बाद थोड़ा सा इंपॉर्टेंट जो थ्योरम है लॉन्ग है।
ठीक है, एक घंटा हो चुका है। चलिए तो कल तब थ्योरम देख लिया जाए बाकी, ठीक है, क्योंकि अधिक नहीं, एक घंटा काफी है। क्लास ओवर किया जाए। गुड नाइट, गुड नाइट भाई, गुड नाइट पहले बोल रहे हैं। <laughs> ठीक है, ओके, गुड नाइट भाई, कल हम लोग फिर मिलते हैं, क्लास ओवर कर रहे हैं।